नमस्कार आप देख रही हैं SPN 9 News और आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी गुपता नेपाल की राजनीती में उतल पुथल लगातार जारी है निसंबर 2020 में प्रधान मंत्री केपी शर्मा ओली ने संसद यानी प्रतिमिधी सभा को भंग कर दिया और मद्याब्धी चुनावों की घुश्रां खती उन्होंने अपनी ही पार्टी के कई नेताओं पर सहोग नहीं करने का आरोप लगाये उली पर पार्टी के चेयरमेंट पुष्प कमल देहल ने बिस्ट चार के भी आरोप लगाए दि उन पर ये भी आरोप लगे हैं कि हाल के दिनों में उन्होंने अपने पुराने दोस्त भारत को छोड़कर चीन के साथ नस्दी क्या बढ़ा ली रवीबार को उन्हें कम्यूनिस्ट पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया इसके लावा पार्टी ने केपी शर्मा ओली की सदस्यता को भी रद कर दिया ऐसे में नेपाल की राजनीती में एक बार फिर से अईस्थिरता आ गई है सवाल उठता है कि आखिर ओली को पार्टी से बाहर क्यों निकाला गया नेपाल में अब क्या होगा अईये इन तमाम सवालों के जबाब तलाशने की कोशिश करते हैं कम्यनिस्ट पार्टी अब बढ़ गई है पार्टी में ओली के खिलाफ बगावत के सोर काफी समय से बुलंद हो रहे थे NCP के नेता पुश्प कमल देहल प्रचंड ने पिछले हफ्ते सरकार के खिलाफ एक रैली निकाली थी इस दोरान उन्होंने कहा था कि प्रधान मंत्री केपी शर्मा ओली ने अवेद तरीके से संसत को भंग किया और देश को मुश्किल हालात में डाल गया पूर्व प्रधान मंत्री प्रजंट ने कहा कि ओली ने ना सिर्फ पार्टी के सविधान और प्रक्रियाओं का उलंगन क्या बलकि नेपाल के सविधान की मर्यादा का भी उलंगन क्या संसत भंग होने के बाद से नेपाल में तूफान खड़ा हो गया है संसत भंग होने के खिलाब सुप्रिम कोट में करीब एक दर्जन से ज़ादा लोगों ने अरजिया लगाई है इतना ही नहीं संसत भंग होने के बाद NCP में भी दो गुट बन गए और दोनों गुट खुद को असली पार्टी बता रहा है लहाज चुनाप चिन को लेकर भी लडाई शुरू हो गई है कानून के जानकारों का कहना है कि ओली के फैसले पर फरवरी टेक कोई फैसला आ सकता है तीन सो से जादा वकीलों ने इस केस की सुनवाई के लिए खुद को रजिस्टर कराया है पिछले साल 29 दिसंबर को नेपाल में 25 हजार से जादा लोगों ने ओली के आफ़िस के बाहर मार्च निकाला था इसके अलावा देश के दूसरे हिस्सों में भी विरोत प्रदर्शन हुए उस वक्त दहल ने कहा था कि ओली देश की शांती को भंग करना चाते है ओली के नेपाल की कम्यूनिस्ट पार्टी को पुनर जीवित करने की संभावना है जिसका तीन साल पहले नेपाल कम्यूनिस्ट पार्टी बनाने के लिए माववादियों के साथ विलै कर दिया गया था नेपाली कॉंग्रेस केंजरे समीथी के सदस्या शेकर खोईराला ने कहा मुझे संदे है कि चुनाव निर्धारी तारीकों पर होंगे। नेपाल सेना ने इस पस्ट कर दिया है कि वो मौझूदा राजणीते घटना क्रम में तठस्त रहे थे। लेकिन अगर पी-म ओली कानून और वेवस्था बनाय रखने और विरोध प्रदर्शन के लिए सुरक्षा बलो की मदद से शाषन करने की कोशिश करते हैं तो ये देखना दिर्शस्प होगा कि महा की सेना क्या करती है। फिलाल के लिए बस इतना ही तेश और दुनिया से जोड़ी ताज़े दमाम अपडेट्स के लिए आप जोड़े रहे हैं इस्पेन नाइन न्यूस के साथ और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंदा है तो इसे लाइक शेर और कमेंट जरूर करें साथ ही साथ हमारे चैनल इस्पेन नाइन न्यूस को सब्सक्राइब करना पेलकोल भी न भूले